Welcome to Eat Any Time. आज की रेसिपी है paneer angara. अब इसका नाम ऐसा क्यों पड़ा, क्योंकि ये देखिए इसमें paneer के जो ये पीसेस हैं बिल्कुल अंगारे के जैसे दिख रहे हैं। तो डरिए नहीं, ये मुंह में जलेंगे नहीं, बहुत टेस्टी लगेंगे। तो चलिए देखते हैं कैसे बनाते हैं। तो पहले इसके लिए बेस ग्रेवी के लिए हमने ऑयल ले लिया और उसमें जीरा डाल लिया और करीब हमने 2 प्याज एकदम बारीक चॉपर से काट के और उसमें डाल दी और इसको हमें सौते करना है। अब ये paneer करीब मैंने 200 ग्राम लिया है, तो इसका थोड़ा पहले पार्ट हम कट करके और इसको हम मिक्सर ग्राइंडर में डाल के इसका बारीक पेस्ट बना लेंगे। इसमें थोड़ा दूध डाल के आप पेस्ट बना लीजिए और इसको आप ग्रेवी के लिए अलग हम रख देंगे। paneer तो आपने बहुत तरीके से बनाई होगी, एक बार इस तरीके से बनाई। अब ये देखिए जो बचे हुए paneer हैं इसको हमने क्यूब्स काट लिए। ये प्याज भी हमारी गोल्डन हो चुकी है, तो अब हम इसमें कुछ मसाले डालेंगे। इसमें हम हल्दी नहीं डालेंगे। ये धनिया डाला, थोड़ा सा गरम मसाला, ये कसूरी मेथी और ये अदरक लहसुन का पेस्ट। थोड़ा चला के फिर हम इसमें ये पेस्ट डाल देंगे paneer का और इसको अच्छी तरह से मिक्स करके ये नमक डाल दीजिए स्वाद अनुसार और पूरा मिक्स कर लीजिए प्रॉपरली। अब ये देखिए ऐसी कंसिस्टेंसी की ग्रेवी, बहुत रनी भी नहीं होनी चाहिए। अब हम अंगारे बनाएंगे paneer के, तो उसके लिए भी पैन में तेल ले लीजिए और हमने 2 टमाटर की प्योरी बना ली है पीस के और उसको डाल दिया है। अब इसको थोड़ा सा इसका ऑयल निकलने तक इसको थोड़ा सा भूनना है। फिर हम इसमें मसाले डालेंगे थोड़े थोड़े से, बहुत ज़्यादा नहीं, थोड़ी सी धनिया पाउडर और ज़रा सी मैंने मेथी पाउडर डाला है और बहुत थोड़ा सा garam masala और ये लाल मिर्च डाली है। तो लाल मिर्च आप कश्मीरी लाल मिर्च और थोड़ी सी देगी मिर्च डाल सकते हैं कलर के लिए, क्योंकि अल्टीमेटली हमको अंगारे जैसा लुक देना है। ज़रा सा नमक ध्यान दीजिए, हमने ग्रेवी में भी डाला है तो यहाँ पे हमें संभाल के डालना है, बहुत ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अब ये paneer क्यूब्स डाल देते हैं और इसको प्रॉपर मिला देते हैं ताकि ये जो पूरा मसाला है उसकी चारों तरफ paneer में कोटिंग हो जाए। और फिर इसको हम थोड़ा सा ढक के, ताकि मसाले का फ्लेवर थोड़ा अंदर तक paneer में आ जाए। ये देखिए कितना बढ़िया लुक आ गया है, ऑलमोस्ट हमारे अंगारे जैसे paneer दिखने लगे हैं। तो अब हम सर्व कैसे करेंगे, तो एक बोल में पहले हम ये ग्रेवी डाल देते हैं और उसको ये देखिए इस तरह से। और फिर हम उसके ऊपर ये जो paneer के अंगारे बनाए हैं वो हम डाल देंगे। तो ये देखिए बिल्कुल कैसा अंगारे वाला लुक आ रहा है। और इसको ऐसे ही सर्व करना है। ये बिल्कुल डिफरेंट सर्व करने में देखिए कितना प्यारा लग रहा है। और ये जितना अच्छा दिख रहा है ना, उससे भी टेस्टी ये खाने में लगता है। और ये पूरी आपकी चॉइस है कि इसको आपको किसके साथ खाना है। तो ऐसी ही टेस्टी टेस्टी रेसिपीज़ के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा।